Bye bye. भूत, पिशाच, ज़ोंबीज़, ईविल डेथ, या फिर आप जिस भी नाम से उनको पुकारना चाहे आप पुकार सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ ज़ोंबीज़ पर नहीं, बट एक ऐसी एंटिटी के ऊपर जो रियल में एग्जिस्ट करती है बट हमारे सामने नहीं है और हमें दिखाई भी नहीं देती। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ भूत के ऊपर। आप में से काफ़ी सारे लोग बचपन से ही कई अनोखी अनोखी भूतों के बारे में कहानियाँ सुनते आए होंगे और आप में से कुछ ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जिन्होंने असली में भूत को देखा भी हो मेरी तरह। बट क्या आपको ये बात पता है कि एक्चुअली में वो कहाँ रहते हैं एंड उनके पीछे की कहानी क्या है एंड वो ऐसे क्यों रहते हैं एंड भूत के नाम से हम सारे लोग डरते क्यों हैं? तो आपके सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में देने की पूरी कोशिश करूंगा, तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। देखो, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि जो है भूत, पिशाच, चुड़ैल, डायन, ज़ोंबीज़ और जो भी आप इसको नाम देना चाहे आप दे सकते हो, बट जब एक इंसान की मौत होती है एंड उसकी अगर कोई एक ऐसी इच्छा अधूरी रहती है जिसको वो पूरा करना चाहता था किसी भी हाल में, बट वो पूरी नहीं हो पाती, तो उसकी आत्मा स्वर्ग या नरक में नहीं जा सकती। उसकी आत्मा इसी धरती पर भटकती रहती है एंड उस सपने को या फिर उस इच्छा को कैसे भी पूरा करने के लिए वो आत्मा कुछ भी कर सकती है। मुझे पता है आप में से काफ़ी सारा ऐसे लोग होंगे जो कि इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करोगे, बट मेरे साथ भी ऐसी कुछ घटनाएं हुई हैं जिनको अगर मैं बताना चाहूँ तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। बट मैं आपको इतना ज़रूर से बता सकता हूँ, जो भी वो आत्मास या ऐसी एंटिटी रहती है वो हमारे सामने क्यों नहीं होती, क्योंकि उनकी फ्रीक्वेंसी अलग टाइप की होती है, हमारी देखने की फ्रीक्वेंसी अलग टाइप की होती है। आपने काफ़ी बार सोचा होगा, यार एक ऐसी एंटिटी है जो हमारे साथ में रहती है बट हमें दिखाई नहीं देती है। अगर आपकी स्पिरिचुअल थर्ड आई खुली है जो यहाँ पर मौजूद होती है, तो दोस्तों आप उनको देख सकते हो, आप उनको सुन सकते हो और आप उनके साथ बातें कर सकते हो। मैं कोई भी कहावतें नहीं सुना रहा हूँ, मैं जो भी बोल रहा हूँ सच बोल रहा हूँ। अगर आपकी थर्ड आई आपने एक बार खोल ली तो दोस्तों आप ऐसी ऐसी चीज़ों को देख सकते हो अपनी उस आँख से जो कि आप अभी अपनी दोनों आँख से कभी भी नहीं देख सकते। तो उन आत्मास में से कुछ ऐसी आत्मास होती है जो कि अच्छी होती है और कुछ ऐसी आत्मास होती है जो बुरी होती है। मैं उन आत्मास की बात कर रहा हूँ जो कि यहाँ पर इस धरती पर भटक रही है अश्वत्थामा की तरह। देखो दोस्तों, हम में से काफ़ी ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो आत्मा से कनेक्टेड हैं, उनसे बातें करते हैं और अपना काम उन आत्मा के द्वारा वो पूरा करवा लेते हैं। बट यही आत्मा कभी कभार हमारे ऊपर भी हावी हो जाती है। बट मैं अभी के लिए आत्मा की किसी भी स्टोरी के ऊपर बात करना नहीं चाहता। मैं बस आपको इतना कहना चाहता हूँ कि आत्मा होती है। मेरे साथ भी ऐसी कुछ घटनाएं हुई हैं जो कि कभी और मैं आपको बताऊंगा। आप आत्मा पर बिलीव करते हो या नहीं करते, मुझे नीचे ज़रूर से कमेंट करके बताना। और मेरे को ये भी बताना कि आपने कभी आत्मा को देखा है, चुड़ैल को देखा है, ज़ोंबी को देखा है या डायन को देखा है। जो भी देखा है मेरे को नीचे ज़रूर से कमेंट करके बताना। तो बस दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही था। आशा करता हूँ आप सारे लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, और ऐसे हटके वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो बस मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.